Hello Friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineer in Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि Contactor की Rating किस तरीके से डिसाइड की जाती है। इंडस्ट्रीज़ में प्रैक्टिकली आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि किस एप्लीकेशन में आपको किस Rating का Contactor लगाना चाहिए। तो दोस्तों, मैं बहुत सिंपल मेथड आज आपको बताऊंगा, कोई ज़्यादा Calculation करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल कुछ मल्टीप्लाइंग फैक्टर आप ध्यान में रखिए। और जहां तक DOL starter का सवाल है तो DOL starter में इस मेथड को यूज़ करके आप Contactor की Rating इजीली पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, Contactor की जो Rating होती है ये डिपेंड करती है कि आपकी मोटर का Full Load Current कितना है। देखिए, फीडर में हम लोग जो भी इक्विपमेंट लगाते हैं, चाहे हम मोटर प्रोटेक्शन सर्किट ब्रेकर लगाएं जिसे MPCB भी बोला जाता है, चाहे आप रिले लगाएं, चाहे आप Contactor लगाएं, ये सब कुछ डिपेंड करेगा कि आपके एप्लीकेशन में आपने कितने Full Load Current की मोटर लगा रखी है, आपके मोटर का Full Load Current कितना है। तो सबसे पहले तो आपको ये चीज़ देख लेनी चाहिए कि आपके मोटर का Full Load Current कितना है, उसके हिसाब से हम लोग Contactor की Rating डिसाइड करेंगे। अब हम ये मान लेते हैं कि एग्जाम्पल लेते हैं कि आपके मोटर का Full Load Current है 10 एम्पियर। तो अगर आप 10 एम्पियर का ही Contactor लगाएंगे तो उसमें आपका Contactor बार-बार अपना कॉन्टैक्ट छोड़ देगा। इसका रीज़न ये है कि मोटर का जो स्टार्टिंग करंट होता है वो मोटर के Full Load Current से 5 टू 6 टाइम्स ज़्यादा जाता है। अगर हम DOL starter की बात करें तो मोटर का स्टार्टिंग करंट मोटर के Full Load Current से हमेशा 5 टाइम्स या 6 टाइम्स ज़्यादा जाता है for a milliseconds of time, और उसके बाद वो कम आ जाता है। पर अगर आप Contactor मोटर के Full Load Current जितना ही लगाएंगे तो आपका Contactor पिकअप होते ही छोड़ देगा, क्योंकि उतना हाई अमाउंट ऑफ करंट वो सस्टेन नहीं कर पाएगा। तो इसमें एक जनरल रूल आप याद में रखिए कि आपके मोटर में जितने Full Load Current है उसका 1.5 टाइम्स आपको Contactor लगाना चाहिए। जैसे हमें एग्जांपल दिया है कि हमारे मोटर का Full Load Current है 10 एम्पियर, तो 10 एम्पियर का 1.5 टाइम्स होता है 15 एम्पियर। तो अगर 15 एम्पियर का Contactor नहीं आता है तो 15 एम्पियर से एक रेंज हायर की जो Contactor अवेलेबल होते हैं वो Contactor आपको यूज़ करना चाहिए, ताकि जो स्टार्टिंग फेज़ है किसी भी मोटर का, जो स्टार्टिंग हाई करंट का टाइम पीरियड है, उसे आप इजीली सस्टेन कर पाएँ। अब मान लीजिए आपकी जो मोटर है उसका Full Load Current है 20 एम्पियर, तो 20 एम्पियर का 1.5 टाइम्स हो जाएगा 30 एम्पियर। तो 30 एम्पियर का Contactor आप अपने फीडर में यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से जो DOL स्टार्टर्स है, DOL स्टार्टर्स में आपके मोटर का जो भी Full Load Current है उसका 1.5 टाइम्स आप कर लीजिए और उस Rating का या उस Rating से एक रेंज हायर का Contactor आप अपने फीडर में लगा सकते हैं। पर दोस्तों, ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा कि अगर आप स्टार डेल्टा स्टार्टर एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हैं तो आप फिर ये मेथड यूज़ नहीं करेंगे 1.5 टाइम्स का, क्योंकि स्टार डेल्टा स्टार्टर में जो स्टार Contactor होता है उसकी Rating अलग होती है, जो डेल्टा और मेन Contactor होता है उसकी Rating अलग होती है।
पर अगर आप नॉर्मल एल टी मोटर में काम कर रहे हैं, अगर आप नॉर्मल 5.5 किलोवाट की मोटर, 11 किलोवाट की मोटर, जो आपकी नॉर्मल एल टी मोटर्स होती है जो DOL starter पे चलती है, उसमें अगर आप काम कर रहे हैं तो आप इस मेथड का यूज़ ईजीली कर सकते हैं। ये बहुत इफेक्टिव मेथड है कि आपके मोटर का जितना भी full load current है उसके 1.5 टाइम्स ज़्यादा की Rating का आपका Contactor होना चाहिए। तो दोस्तों ये शॉर्ट वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा Contactor के टाइप्स कौन-कौन से होते हैं, स्टार डेल्टा स्टार्टर में Contactor का सिलेक्शन कैसे किया जाता है। अगर इस बारे में भी आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.